एमे प्रीवेस पंजाबी वड़े स्टूरेंट्स बिटा सी अपना जो है एर्थ पेपर कर रहे हैं साई सिधानते विहार कलोचना ओदे चैसी वाद कर रहे सीगे ते आज जड़ा सी वाद करना है ओदा नाम है अधुनिकता वाद जा उत्तर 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 अधुनिकता वा कर लिए कि पंजाबी साहित कोश अनुसार अधुनिकताव विशेश रूचियां दी सूचक है अधुनिकताव जड़ा वर्ड है ना आसी बहुत यूज कर देया नू मोडरन जमाने ला रिलेटिड है बहुत यूज कर दें पर जदो साहित देखेतरी साड़ेगोड आ जानता ह कोई वैसे यादा जवाब नहीं रंदा पर चलो कोई नी अपने वल्लों में कोशिश किती है असान जया टोपिक बनायत वर्ड ले कि पंजाबी साहित कोश अनुसार अधुनिकताव विशेश रूचियां दी सूचक है जो ग्यान विज्ञान अते मनों विज्ञानिक होजा जड़ियांने तो दी च्यांग्यान का फूर एधिवरी कहलाये कि मनुक्ता वाद से असावाद कि प्रती बदता है कि मनुक्त जड़ा विज्ञा जाना रहे मनुकता अधार बना क्था ममता बनाक्र नों अध्व्ण पता नहीं अजिक कदो तक चलेगा अत्विशाल है जो वीवी सदी तो अरंब हो गया युरोप इच तार्मिठार में सदी शुरू हो जान दे इंडिया जो है वीवी सदी शुरू दे जिस विच हर किसम दे परिवर्तन दी परिवर्तन जो है शामिल लेगा कोई एक पदर ते परिवर्तन नहीं होया अधुनिक समय चे बहुत पदर ते सड़ा जड़ा लिविंग स्टाइल है लाइफ स्टाइल है सब कुछ चेंज हो गया नवे समाजिक प्रबंदा जनम होया ते कला लई भी जड़ी है ओधिना नमीन समगरी हासल होई देखो जड़े समाज निकी घानी सारे लिखती कला दे साइत कला दे रूपने ते बाकी जड़िया कलामा चित्र कला मूर्ति कला निरित कला आद यह सारी कलाम अले जो है नमी समगरी भी ऐस अधुनिकता वाद दे समेच हों दी चाहिए ते जड़े परम प्रागत जड़े सब्याचार चले आ रह अधुनिकता वाद दे नाल कोशिश करना बेट जड़िया अगलना तो नू बोल के दसियाने ना एना नू लिख लेना हुन टोपिक ते आजाओ देखो अधुनिकता वाद जां उत्तर अधुनिकता वाद अजादी तो बाद पारत वीच एस मसले उत्ते चर्चा होई नायदारी प्रबंद विख्षित होन दे नाल नाल उध्योगी करांती अते तकनीकी विकास जहे पदार्थक अधार हन जिनाने कलानू खास करके कलाते साहित दे खेतर विच नमी समगरी उकलब्द कराई अजोकिये समय विच नमी समाजिक प्रबंद विजनम होन कारण है कलाते साहितक खेतर विच महत्तव पूरन परिवर्थन आयोगी समाजिक प्रबंद दा जनम होया पहला ओरली भी अपाई गल कर लई तो दे नाड़ जो है साइदे खेतर इस बहुत तबदिली आई उत्तर अधुनिक्ता वाद नूं अंग्रेज जी विच पोस्ट मोडरीटी दा समानार्थी मन्या जांद है अते अधुनिक्ता नूं मोडरी अधुनिक्ता आणदे नाढ़ी अधुनिक्ता वाद सामने आया शारी करन टेख्णोल्जी तरक्की कारण मनुखंदर बहुत जागरती पीछले कुछ सालाई चाही डौक्ट्र अतरसिंग अनुसार साहित कला अते चिन्तन दे खेतर विच साहित कला अते चिंतन देखे तरवीच आधुनिकता दा समन्द विशेश मानसिक बोधिक अते पावुक अवस्थानाड है मान्दी अवस्थानाड बुद्धी अवस्थानाड ते पावनात्मक अवस्थानाड दा समन्द है जड़ी पच्छम विच स्थार्वी सदीच ते अपारतीच जो है वेमी सदीच अरंब हुंदी है डक्टर महिंदर पाल सिंग कोली अनुसार आधोनिक्ता नो कोई वाद नहीं किया जा सकता एक्तोर महिंदर पाल सिंग कोले की गयं दा कि अधुनिकता जो है वो कोई वाद नहीं है कि अवज दृष्ट कोण आगेacht क्योंकि अधुनिकता दी कोई विश्यस आनधी कोई सेध नहीं कोई निशानना न न न जाना एक है कोई विशेश नेम न न न न न यहागि ते ना ही कोई विशेश जो है उदेश एक है अधूनिकता वादी सहाईत किसे भी तरह दि विचारत आरा प्रती प्रति बद नहीं होंदा जड़ा modern जड़ा literature हुन्द है जड़ा अधुनिकताबादी literature हुन्द है कोई वी किसे भी तरह दी उना दी जड़ी खास कोई विचार तारा जो प्रतिवद नहीं आगे मतलगी उनाने कोई determination उना दी नहीं है कोई संकलप उना दा नहीं है कि उनाने कित्थे तक जाना है इस तर कि जिवें दा modern समा चाल रहा है एक आम बंदेनों जड़ी प्रोग्लम्स ने बास उना दी पेशकारी करना ही जो है ओ अधुनिक लिट्रेचर दा मूल मक्सद उन्द है अग्या पवेख लिए कि परंपरा आते अधुनिकता इच की अंतरा गया परंपरा इच परंपरा क्योंकि परमपरा बे जड़े तत आनों आधुनिकता नहीं अपना इपनां दी पर जद वि कोई मात परंपरा इच सहायता ना अपनी होंद स्थापित करदा है ना ता वो देरे प्रबावशाली बनद हैं जदों भी कोई वाद जो है वो अपने तो पहले किसे तुरे आरे वाद दे विच पैर रखके अग्ये वदेगा ना ता वो वाद जड़ा है वो बहुत प्रबावशाली हुंदा है देखो बटा आम जेवनीच भी जदों सी तुर उन्दया ना ता एक पैर सब्ढ़ पिछ उन्दय एक पैर अग्ये उन्दया ताईं ओ सी तूर सकथे गयें तय शफल भी ओधो बन्दय जड़ा बंदा है जीड़ा बंदा एक पैर आपने कल्चरीच रखदा है ते एक पैर जो है अधुनिक्टा विच रखदा है क्योंकि देकर असी दो में प्यारग्य रखांगे फिर तेसी डड़ू देकर छालाई मारांगे तूर नहीं सकांगे ऐसलिए आपनी परमप्रा ना जुड़े होना भी बहुत जरूरी है परमप्रादे तत्तानू अधुनिक्ता नहीं अपनांदी परंतु जद्वी गोई मत परमप्रादी सहायता नाळ अपनी होंद स्थापित करदा है तो बहुत प्रभावशाली बनदा है नेक्स्ट है अधुनिक्ता वादी लेखक मनोवेग्यानिक अंतर द्रिष्टियां दा सहारा लेंदेहन ते ऐस विश्वाश अधीन चेतना प्रवादे नावला ने जनम लेया उन्हों बेटा जड़े तुसी देखो देखते उन्हों नमे जड़े नावल चाल रहने आजकर हरजीत अटवाल देव फोरंदे जड़े लोका ने नावल लिखे एथे भी जड़े लिख रहने उन्हों बहुत जादे आंस जड़ा है वो मनोवेग्यानिक है इन्हों चेतना प्रवादी श्रेनीच रख्या जन्द है नावला नो जिना नावला इस मनोवेग्यानिक नावल लिख देने नेक्स्ट है अधुनिक्ता दे पक्तों पंजाबी साहित अंदर नमे तजर्बे हुंदे रहे ते जिमें मनुख दी कलता बेगान गी यह ते बेवसी वाड़ी स्थिती दी पेशकारी केड़ी स्थिती दी पेशकारी क्योंकि होन जो है स्युक्त परिवा जीवन अंदर आयां मुश्कला आते सहम दा प्रगटावा भी जो है आज गल्दे मोडर नावल सिच हर इक साहित रूप इच वेखन दी आज गल्दी मशक्कत पर इजड़ी लाइफ है गिया ओधी तस्वीर वित्वन वेखन दी है नो देखो बेटा अधुनिक्ता वादे क जीवन दिख रही है अधे शिर्फ पॉइंट पड़ूंगी डिटेल जो है तो अनो ओरली दस्वी बस उनो तुछी नोट कर लाना है पहला लच्छन अधुनिक्ता वादा की है कि अधुनिक्ता दी परकिरिया जड़ी है ना उगती शील रंदी है कि में रंदी है क्योंकि नित नमिया नमिया चुनोतिया जड़ीयने अधुनिक्ता वादे सामने आंधियने ते नमे नमे जड़ेने विकास भी हो रहेने ऐसले जड़ी अधुनिक्ता है ओधी परकिरिया जो है उगती शील है रोजाना नमे नमे जड़ेने विकास हो रहेने सेकिंड है अधुनिक्ता दा एक विश्व्यापी सुरूप होंदी चाया जिमें तर्म निर्पेक राज विश्व्यापी पुझीवादी अवस्था समाजिक विरेचन अते वर्ग अते विक्सित मजदूरी वंड जिमें पुरातन समय चे जड़े आम तोड़ते जड़े राज परबंद उन दे शिगे ना दिखो इन तरहाम्नार समंदी तुम दे शिगे जड़े आम तोड़ते राज स्थाफित करण देखत चरी चैय गोवर्मशनच वीसी नोट कर गैसि ते देखो ताहिन जो है अपने चक्रांच आपफास गई फिर गोवर्मेंट यह उन्द है कि पर डिक्टेटर्शिप बनगे हुँद है मादले कि डैमोखरेसी नहीं रही डैमोकरेसी चैन्ज हूंद है कि तरमनिर पेख राज हुँद्ध है कोई इक विशेश तरमनों नहीं गोवर्मेंट पर मोट करती हुद तक गोवर्मेंट दाय काम हो नहीं कि किसे प्रमोट करें जदों की हुण एक काम जो है वद्र है ते नेक्स्ट है थर्ड है जीवन चैली दी व्यापकता अते विश्वी करन जीवन जून दे टंगाईच नीत देखो तबदीली हो रही है ते पूरा विश्व जो है एक परवार बन के रहा गया है ठीकिना ओत्वन उदस दी लोडने की परवार के में बन के रहा गया टेकनोलजी दी त्रक्की कर गई चोथा पॉइंट है अधुनिक्ता दा बहु पक्खिस रूप जीवे नैशनल अते इंटरनेशनल सोसाइटीज दा होंदवी चाना यह भी अधुनिक्ता वाद दा बहु पक्खिस रूप है गय बहुत सारी सोसाइटेज जैरिया ने ओ रहा गया होंदी चाहिया ते जैरिया मतलगी इंटरन वर्ड पदरते नहीं अधुनिक्ता दे कारणी यह होंदी चाहिया क्योंकि यह पूरे वर्ड दिया समस्यामानु जैरिया ने ओ वेख दिया ने नेक्स्ट है नमबर पाई ते मनुख दी स्थिति या थे होनी बारे चेतनता मनुख दी स्थिति आज काल दे मोडरन बंदे दी जड़ी स्थिति है वो कीमेदी बन गई है वो दे रिष्टे भिखर रहे ने रोजगार ले उनों दोड़ पाजगरनी प्यान दी है बिरोजगारी वाद गई कम्पीटेटिव लाइफ स्टाइल हो गया ते असंतुष्ट हो गया हर पक्तु बंदा ते ऐस्तना जो है मनुखदी स्थितियते होनी बारे मोडर्ण जड़ा लिट्रेचर है ओ चेतनता रखदा है नेक्स्ट पॉइंट है स्रापे मनुखदी दास्तान वी अधुनिक लिट्रेचर इजवेक्षणू मिल दिया है मनुखदे अंदर दी टूट पज अते ओदे गवाची होन दा एहसास मनुखदे ये सारी अंगलना जड लाइफस्टाइल ओथे यूथ जड़ी है अपने खर्चे ना पुगण करके उन्हें गुम्राव उधना नस्यावाल वाद जाना अपने कोई खाइशा पूरिया ना उन्हें ते श्रीरक आकर्षण ते होर जड़ी अकटियां रूचियां जड़ी ने उन्हें इस भी वाद द्रिश्टी कोन है अधुनिक ता भाद जो है घुते विचा यू विचारता रहे वह समाज विच जो है हैं ॄ आ जो भी कोई जीमें राइटर हूंदीने जिडिया धोनीक राइटर ने उना दी विचार तरा ये ज़ूआज वीच ये समाज विच्छ किसे ना किसे श्रैनी दा दरिस्टिकोंदी है कोनलग रेखग दा आपणा कोई ना कोई द्रिश्टी कुण हुंदा है जीदे उन्हें पेशकारी जो है अपने लिट्रेटरी ची करने उन दिये नेक्स्ट है हर लेखक समाज विच किसे न किसे श्रेणी नाल समंदित हुंदा है पर यह जरूरी नहीं कि जड़ियोदी